यही सबसे बड़ा सीक्रेट है जो बड़े से बड़े makeup आर्टिस्ट जो है वो यूज़ करते
यार ये कंस्ट्रक्शन का काम अब भी चलना था, आटा माजी सटक ली।
हैं ना, यानी कि आपने पे, पे
ये टिप आपको कोई नहीं बताता है।
क्या आपकी भी dry skin है और नहीं समझ में आता है कि कौन से प्रोडक्ट यूज़ करने हैं और ये भी बड़ी कन्फ्यूजन रहती है कि पहले क्या लगाएं, Primer लगाएं, moisturizer लगाएं या फिर Color correction करना है या Foundation लगाना है। बहुत ही कन्फ्यूजन रहती है ना। So this video is for you. और अगर आप बिगनर हैं तो इस वीडियो के बाद आपको कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि ऐसे special tips and tricks बताने वाली हूँ जो कि 100% वर्क करते हैं। और सबसे पहले तो जो आपको प्रोडक्ट्स लेना है ना, उसमें खास ख्याल रखना है कि वही प्रोडक्ट्स उठाने हैं जिसके ऊपर लिखा हुआ है ल्यूमिनस, ग्लोई और डूई, ठीक है, इस तरीके का कुछ लिखा हुआ होगा तो वही आपको लेने हैं। उसके अलावा जिसके ऊपर मैट लिखा होता है, मैटिफाइंग Primer, मैटिफाइंग Foundation, तो इनके ऊपर तो आपको जाना ही नहीं है, लाइक वो सिलेक्ट नहीं करने हैं। अब चलते हैं स्किन प्रेप के ऊपर।
अच्छा ठीक है।
Skin prep is the most important step before applying any kind of makeup. Like आपकी कोई भी skin types है, ज़रूरी नहीं कि आपकी dry skin है तो ही आपको स्किन प्रेप करना है, कोई भी skin type है तब भी आपको स्किन प्रेप करना ही है। अगर आप ये नहीं करते हो तो आपका makeup जो है काफ़ी ज़्यादा ड्राई, फ्लेकी और कुछ इस तरीके का पैची हो जाता है। अगर आप इससे बचना चाहते हो स्किन प्रेप ज़रूर से करना है। और आपकी dry skin है तो जैसे कि मैं ऑलरेडी प्रोडक्ट्स बताऊँगी और कुछ special tips भी बताऊँगी, मेरी भी dry skin है तो हम रिलेट कर सकते हैं, तो वही प्रोडक्ट्स बताऊँगी जो एक्चुअल में वर्क करते हैं। तो आप फेस वॉश में क्या कर सकते हो, इसमें क्या होता है हमारा cleanser, Toner, moisturizer, ये तीन स्टेप हमारे आते हैं स्किन प्रेप में। यस, cleanser में आप ले सकते हो सेटाफिल का क्लिनजर लाइक दिस, हालत देख सकते हो कितनी ख़राब हो चुकी है। और या फिर आप ले सकते हो ये सिंपल का फेस वॉश। यस, ये दोनों ही बहुत अच्छे से वर्क करते हैं। मैं दोनों ही ख़त्म कर चुकी हूँ, ये थोड़ा सा बचा है मेरा, ये भी बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगा। जेंटल cleanser है, dry skin के लिए बहुत अच्छे से वर्क करते हैं। मैं ऑलरेडी अपना फेस वॉश कर चुकी हूँ, अब दोबारा करके दिखाना है क्या?
नहीं।
अच्छा ओके, फेस वॉश मेरा ऑलरेडी हो चुका है, फेस मेरा क्लीन ही है। सो, मैं सिर्फ इसको ना अच्छे से ऊपर से क्लीन कर दूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा डर्ट वगैरह हमारी लग जाती है। तो उसके लिए मैं यूज़ करूँगी ये सिंपल का जो है वेट वाइप्स, ये बहुत अच्छे हैं, कोई भी वेट वाइप्स आप ले सकते हो। उसको इस तरीके से हाथ में करना है, ठीक है, और उसके बाद अपना जो फेस है वो क्लीन करना है। जो भी डर्ट होगा आपके फेस के ऊपर वो सब हट जाएगा। Then हम करेंगे next step. So the next step is toner. ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, बहुत सारे लोग इसको लाइक देखते ही नहीं हैं, छोड़ देते हैं कि लाइक इसका क्या बेनिफिट है, but it's most important step of skin prep. तो आपको ये ज़रूर से ध्यान रखना है कि Toner का यूज़ करना है। नॉर्मल आप रोज़ वाटर का यूज़ कर सकते हो, मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ ये विश केयर का rose water. Okay, let it dry. इसको खुद से ही, हमें किसी फ़ैन से सुखाने की इसको ज़रूरत नहीं है, ये खुद ही अपना हमारी स्किन में जो है पेनिट्रेट हो जाएगा अपने आप ही। और ये भी ज़रूर से ध्यान रखना है कि अपने नेक के ऊपर भी इसको डालना है, क्योंकि नेक के ऊपर भी हम makeup करने वाले हैं। ऐसे तो हम लोग नहीं चाहते ना कि हमारा फेस अलग दिखे और हमारी नेक अलग दिखे, ऐसी गलती बिल्कुल मत करना। जो जो स्टेप फॉलो करेंगे फेस पे वो नेक पे भी ज़रूर से करना है।
अब आती है हमारी moisturizer की बारी, तो उसके लिए आपको ये ज़रूर से ध्यान रखना है, आपको वही वाला moisturizer उठाना है क्योंकि हमारी dry skin है तो हमें थिक moisturizer उठाने पड़ेंगे। हमें जेल बेस्ड टाइप के moisturizer नहीं लेने हैं, वो हमारे लिए नहीं बने हैं। तो आप यूज़ कर सकते हो जो मैं पर्सनली यूज़ करती हूँ, बहुत ज़्यादा फेवरेट हो चुका है मेरा ये moisturizer. जैसे कि आजकल सेरेमाइड्स बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है ना, तो ये सेरेमाइड बेस्ड moisturizer है। भाई सीधा हो जा। तो ये है यहाँ पर डॉट एंड की का skin care ceramides and hyaluronic skin barrier repair cream. So basically ये dry to very dry skin के लिए, अगर आपकी सेंसिटिव स्किन भी है ना तो भी आप इसको यूज़ कर सकते हो, बहुत बेस्ट और बहुत लाइट वेट फार्मूला है। तो हम इसको थोड़ा सा नहीं ज़्यादा लेंगे और कुछ इतना अमाउंट आपको लेना है और अपने फेस के ऊपर इवनली स्प्रेड करना है। And don't forget your neck. और हाँ, अंडर आई को भी बिल्कुल नहीं भूलना है, वो वाला भी एरिया हमें अच्छे से हाइड्रेट करना है। और हाँ, इसी टाइम के दौरान आपको अपने लेंसेज भी पहन लेना है अगर आप वेयर करते हो तो, नहीं तो स्किप कर देना ये वाला पार्ट। ऑल राइट, हमारा सी टी एम हो चुका है कंप्लीट। और मेरी मानो तो आपको इन्वेस्ट करना चाहिए फेशियल ऑयल्स में। येस, ये बहुत ज़्यादा बेस्ट होते हैं, आपके makeup को बहुत ज़्यादा ग्लोई, डूई और हाइड्रेटिंग बनाते हैं। यही सबसे बड़ा सीक्रेट है जो बड़े से बड़े makeup आर्टिस्ट जो हैं वो यूज़ करते हैं और पार्लर वाले भी यूज़ करते हैं, जिनका makeup पूरा दिन चलता है, ना काला पड़ता है और ना ही ड्राई और केकी लगता है। ये तो एक वरदान है dry skin वालों के लिए। लाइक इसको अगर यूज़ करते हो तो आपका makeup लॉन्ग लास्टिंग के साथ साथ ग्लोई, डूई, शाइनी भी दिखेगा। साथ ही साथ बिल्कुल भी यहाँ से नोज़ के पास से जो हमारा Foundation हट जाता है ना, वो ड्राई लगता है, फटा-फटा लगता है, ऐसा तो बिल्कुल नहीं होने वाला है। इसको यूज़ कैसे करना है वो चलो मैं बताती हूँ। सो ये है इंडल्जियो एसेंशियल रोज़ गोल्ड ऑयल। आपने अगर इसमें एक बार इन्वेस्ट कर लिया, ये बहुत लंबे टाइम तक चलने वाला है। फर्स्टली आपको शेक करनी है ये बॉटल, 24 कैरेट गोल्ड के साथ में है ये पार्टिकल्स, इसमें कुछ इस तरीके के दिखते हैं। नाउ आपको थोड़ा सा दूर फेस से दो पंप इधर, देन दो पंप इधर, और एक हमारा फोरहेड पे और एक हमारा चिन एंड नोज़, और फटाफट से इसको ब्लेंड कर देना है। नोज़ एरिया पे अच्छे से ब्लेंड करना है, तभी आपका जो makeup है वो फ्लॉलेस दिख पाएगा। और अंडर आई पे भी करो और देखो, लुक एट द ग्लो, दिख रहा है, लग रहा है ना मेरा फेस एकदम ग्लोई और डूई। अब एकदम से फटाफट से इसके ऊपर makeup करना स्टार्ट नहीं कर देना है, क्योंकि makeup के बीच में जो भी हम गैप देते हैं ना वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपको हर स्टेप के बीच में 30 से 40 सेकंड का गैप देना ही है। अब इसको थोड़ी देर रेस्ट करने देंगे, तब तक आप अपने लिप्स मॉइस्चराइज कर सकते हो और उतनी देर में उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप पे चलेंगे। तो अब हमारा नेक्स्ट स्टेप है Primer. येस, Primer के लिए मैं आपको टू इन वन प्रोडक्ट बताऊंगी जो कि दो का काम करेगा, बट एक ही प्रोडक्ट लगाने की ज़रूरत है क्योंकि लेस इज़ मोर. और जितने कम प्रोडक्ट का हम यूज़ करेंगे उतना ही हमारा बेस वो काफ़ी ज़्यादा फ्लॉलेस दिखेगा और बिल्कुल भी केकी नहीं लगेगा। तो आप यूज़ कर सकते हो ये स्विस ब्यूटी का highlighting primer real makeup base. Yes, ये आपका Highlighter का भी काम करेगा, यानी कि स्ट्रोब क्रीम का भी काम करेगा और आपका Primer का भी काम करेगा। ये बहुत ज़्यादा बेस्ट है और बहुत फेमस प्रोडक्ट भी है। तो इसका आपको लेना है सिर्फ एक या दो पंप लाइक दिस और इवनली अपने फेस के ऊपर अप्लाई करना है। और ये आपको अप्लाई करना है ब्रश की हेल्प से, काफ़ी अच्छी फिनिशिंग आती है इसकी।
अब नेक्स्ट स्टेप है हमारा Color correction. जो आप देखते हो ना कि लोगों का makeup काफ़ी ज़्यादा ग्रे और पैची टाइप का हो जाता है, कुछ इस तरीके का काला पड़ जाता है कुछ देर बाद ही, काफ़ी घंटों तक makeup अगर वो लगाए रखते हैं तो वो इसीलिए होता है कि वो Color correction नहीं करते हैं। तो हमारी जो पिगमेंटेशन एरिया होता है ना उस पर हमें कलर करेक्ट करना होता है, तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हो ये इनसाइट का Color correction पैलेट। ये काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल रेंज में और बहुत हाई एंड की तरह परफॉर्म करता है। नहीं तो फिर आप ले सकते हो एल ए गर्ल के करेक्टर concealer, कुछ इस तरीके के आते हैं। ये वाला ऑरेंज concealer करेक्टर है और ये वाला जो है ये पीच वाला करेक्टर है। येस, इसमें कंसीलर्स भी आते हैं। बेसिकली ये बहुत अच्छे से वर्क करते हैं, लेकिन प्राइस थोड़ा हाई एंड की तरफ चला जाता है। तो मैं यहाँ पर अफोर्डेबल रेंज का यूज़ करूँगी जो कि है हमारा इनसाइट वाला, और ये हम यूज़ करेंगे अपने डार्क सर्कल हाइड करने के लिए, माउथ के अराउंड मेरे पिगमेंटेशन है वो हाइड करने के लिए, साथ में यहाँ पर पिगमेंटेशन है एंड यहाँ पर है, इन सबको हम कवर अप करेंगे, थोड़ा सा फोरहेड पे भी लगाएंगे। ओके,
अगर आपके फेस पे कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप इस स्टेप को स्किप भी कर सकते हो, बट लॉन्ग लास्टिंग makeup के लिए ये तो करना पड़ेगा।
ऑल राइट, मैंने Color correction कर लिया है, इसको अच्छे से ब्लेंड करेंगे और ऐसा ब्लेंड नहीं करना है जो बिल्कुल ही गायब कर दो आप, इसको बिल्कुल लाइट हैंड से ब्लेंड करना है। और मैं यहाँ पे छोटू सा पैक का ब्लेंडर ले रही हूँ और एकदम ऐसे गायब मत कर देना वरना दिखेगा ही नहीं यार। अब देखो डायरेक्टली हमें इसके ऊपर Foundation नहीं लगाना है, हमें पहले इसको न्यूट्रलाइज करना पड़ेगा क्योंकि हम नहीं चाहते कि हमारा makeup जो है वो ऑरेंज दिखे और ये ऑरेंज कलर पीक हो ऊपर से Foundation के। तो मैंने यहाँ पर सेम शेड का concealer लगाया है कुछ इस तरीके से, और ये इसी पैलेट में से हम लेंगे concealer और अपना जो भी ऑरेंज टोन है ना उसको हाइड करेंगे। ऑल राइट, फेस हमारा न्यूट्रलाइज हो चुका है। अब आती है Foundation की बारी। तो Foundation में आपको उन पे नहीं जाना है, मैट Foundation पे। हमें हमेशा हाइड्रेटिंग, ग्लोई, डूई या सेमी मैट Foundation पे ही जाना है। तो उसमें आप यूज़ कर सकते हो नायका का Foundation, ये मेरा पर्सनल ऑल टाइम फेवरेट है अफोर्डेबल रेंज में। नेक्स्ट अफोर्डेबल रेंज में आप यूज़ कर सकते हो ये Kay beauty का Foundation. सोचोगे ये कैसा Foundation दिखा रही हूँ, अरे यार ये मेरे से टूट गया था, लेकिन मैं चाहती हूँ इसका प्रोडक्ट यूज़ कर लूँ और इस वजह से मैंने इसको रखा हुआ है और मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ और थोड़ा सा और रह रहा है। बाय द वे ये बहुत अच्छा Foundation है, ये Kay beauty कटरीना का Foundation है, यानी कि Kay beauty का Foundation है। मेरा शेड है 125 मीडियम। येस, तो ये आप ले सकते हो, ये बहुत अमेजिंग Foundation है। मैंने सेल में लिया था, 700 तक आपको पड़ जाता है। नेक्स्ट आप मामा अर्थ का Foundation भी यूज़ कर सकते हो, वो भी काफ़ी ज़्यादा हाइड्रेटिंग Foundation है। तो अभी हम यूज़ करते हैं ये Kay beauty का Foundation. यस, अब जुगाड़ करके लगाना पड़ेगा यार, इतनी मेहनत से लिया था और ऐसे तो नहीं वेस्ट कर सकती हूँ ना। So this is my favourite tip और ये आपको ज़रूर से फॉलो करनी चाहिए अगर आप ट्रांसफ़र प्रूफ makeup चाहते हो तो। सो, आपको क्या करना है, अपने beauty blender पे setting spray स्प्रे करना है, उसके बाद अपने Foundation को ब्लेंड करना है। इससे आपका Foundation बहुत फ्लॉलेसली ब्लेंड होगा। And just look at the finish.
आपको अपनी अंडर आई वो ऐसे के ऐसी छोड़नी है, वहाँ पर आपको Foundation जो है ब्लेंड नहीं करना है, ना ही लेकर जाना है, क्योंकि हम अपने makeup को है जो है वो काफ़ी ज़्यादा केकी होने से बचाना चाहते हैं। तो ये स्टेप्स आपको ध्यान में रखने हैं और ये सारी टिप्स को भी ध्यान में रखना है अगर आप फ्लॉलेस बेस चाहते हो तो। फिलहाल मैं अपना Foundation अप्लाई करके आई। ऑल राइट, मैंने कर लिया अपने Foundation को blend and just look at the finishing. Now हम अप्लाई करेंगे अब अपना नेक्स्ट स्टेप जो कि है हमारा Concealer. येस, अब आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि Concealer कभी भी हमें यहाँ पर नहीं लगाना है। ये टिप आपको कोई नहीं बताता है, तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आपको कॉर्नर पे बिल्कुल नहीं लगाना है Concealer, थोड़ा सा स्पेस देके फिर हमें Concealer लगाना है। देन उसके बाद यहाँ पर लगाएंगे और Concealer आप यूज़ कर सकते हो मेबेलिन का, बहुत ज़्यादा बेस्ट है फॉर ऑल स्किन टाइप्स है। मेरा शेड है मीडियम, तो ये बहुत अच्छे से वर्क करता है मेरे ऊपर। एज अ हाईलाइटिंग Concealer हम इसको लगा रहे हैं क्योंकि Color Correction हम ऑलरेडी कर चुके हैं। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए ऐसे ही रहने देंगे, तब तक हम हमारे नेक्स्ट स्टेप पे चलेंगे जो कि है ब्लश। येस, हम यहाँ पर सारे लिक्विड प्रोडक्ट्स जो है ना वो पहले लगाएंगे। कभी भी फेस सेट करने के बाद कोई भी लिक्विड प्रोडक्ट नहीं लगाया जाता, वो आपके फेस को बहुत केकी बना देता है, आपके makeup को, और आपका makeup फटने लग जाता है। तो ये चीज़ का ज़रूर से ख्याल रखना है। तो अब हम अप्लाई करेंगे अपना ये लिक्विड ब्लश यानी कि Tint. ये बहुत ज़्यादा फेमस है, आप यूज़ कर सकते हो अर्थ रिदम का ये वाला Tint, या फिर आप यूज़ कर सकते हो ये बेनेटिंट का ड्यूप है Etude dear darling water tint. ये वाटर बेस्ड है, ये क्रीम बेस्ड है, आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हो। चलो आज हम ये वाला यूज़ करके देखते हैं। और ये मैं ऑलरेडी यूज़ कर चुकी हूँ, ये वाटर बेस्ड है बेसिकली। और इसको लगाएंगे इतनी ही क्वांटिटी में, और ये रेड शेड में ही मैंने लिया था। और इसको आपको जल्दी से ब्लेंड करना पड़ता है बिकॉज ये बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है और ये चीज़ कोई नहीं बताता है। <laughs> तो इसको फटाफट से हम ब्लेंड कर देंगे लाइक दिस। और अब आप सोचोगे कि ये बिल्कुल गायब ही हो गया है, बट नहीं, हम थोड़ा सा और अप्लाई कर देंगे, लेकिन एकदम से ज़्यादा अप्लाई नहीं करना क्योंकि ज़्यादा को कम करना बहुत मुश्किल हो जाता है। अब हम अपना जो, जो हमने Concealer लगाया था इसको भी साथ-साथ ब्लेंड कर देंगे ऊपर की तरफ। इसीलिए हमने नीचे की तरफ प्रोडक्ट लगाया था ताकि हमारी जो क्रीजेस यहाँ पे पड़ जाती है ना वो ना पड़े। नाउ लुक एट दिस, बहुत अच्छे से हाईलाइट हुआ है हमारा आई एरिया, डिफरेंस देख सकते हो। अब आपको बिना टाइम वेस्ट किए अपने फेस को सेट करना है, वरना क्रीजेस पड़ना स्टार्ट हो जाएगी आइज़ के ऊपर और आइज़ के नीचे भी। तो फटाफट से अपना फेस को सेट कर लेना है। तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हो प्रोडक्ट में ये मेबेलिन का सेटिंग पाउडर, ये बहुत अच्छा पाउडर है, या फिर Kay beauty का माय मोस्ट फेवरेट पाउडर। इसको मैं ऑलमोस्ट ख़त्म कर चुकी हूँ, बहुत थोड़ा सा ही बचा है। और ये वाला है, इसमें मेरा शेड है लाइट मीडियम, और इससे हम आज अपने फेस को सेट करेंगे, नहीं तो बहुत सारी क्रीजेस पड़ जाएंगी जो कि हम नहीं चाहते हैं। So let me open it. So पहले मैंने पाउडर ले लिया है, देन उसको हैंड के ऊपर रब करेंगे क्योंकि हम ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं चाहते हैं कि लगे, और अपनी अंडर आई को अच्छे से सेट कर देंगे।
Like this. Can you see the difference? अब फेस सेट हो गया है। अब क्या होता है कि हमारा जो लिक्विड ब्लश होता है ना वो उड़ जाता है, तो हमेशा ब्लश थोड़ा सा ज़्यादा लगाना। तो यहाँ पर मिस क्लेयर का ब्रश मैं यूज़ ब्लश यूज़ करूँगी। ब्रश के साथ में लगाएंगे और बहुत लाइट हैंड से लगाएंगे और अपने गालों को गुलाबी बनाएंगे। अब हमने सारे प्रोडक्ट्स लगा लिए हैं, उसके बाद फेस को सेट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। पूरा makeup करने के बाद सेट नहीं करेंगे, अभी बीच में ही करेंगे। तो setting spray यूज़ करना है आपको, डूई setting spray. तो यहाँ पर मैं निक्स का setting spray यूज़ कर रही हूँ, डूई फिनिश देता है आपको। और इसको हम पूरे फेस पे थोड़ा सा डिस्टेंस से स्प्रेड करेंगे। नाउ अब हम अप्लाई करेंगे Highlighter. Highlighter में मैं आपको तीन ऑप्शन दे देती हूँ। फर्स्ट है ये वेट एंड वाइल्ड का Highlighter, बहुत अच्छा ग्लो देता है। नेक्स्ट है ये मेबलिन का मास्टर क्रोम Highlighter, आपको गोल्ड वाला नहीं लेना है, रोज़ गोल्ड वाला शेड लेना है, इंडियन स्किन टोन पे काफ़ी बेस्ट लगता है। नेक्स्ट है अफोर्डेबल रेंज में ये इनसाइट कॉस्मेटिक का ये Highlighter, जो कि है मेरा शेड कॉस्मिक पावर। अभी हम यही अप्लाई करेंगे। Now just look at the shine. Now अब फिल करेंगे अपनी आईब्रोज़। आईब्रोज़ के लिए मैं स्विस ब्यूटी की ये आईब्रो पेंसिल यूज़ कर रही हूँ, बहुत अच्छी है ये। नाउ अब करते हैं अपना eye makeup. eye makeup के लिए आपको बहुत सारे पैलेट्स लेने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ दो पैलेट ले सकते हो जो कि मार्स के हैं ऑफ कोर्स। एक है ये वाला मार्स मेस्मराइजिंग आई शेडो पैलेट, इसमें सारे ही शेड्स आपको मिल जाते हैं। नेक्स्ट आप ले सकते हो ऑल इन वन पैलेट, जो कि है ये मार्स का दिल्ली वाला रेंज वाला पैलेट। इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाती है, लाइक इसमें आपको बहुत सारे आई शेडोज़ मिल जाते हैं, Highlighter मिल जाता है, कॉन्टोर मिल जाता है, ब्लशर मिल जाता है। बहुत ही अमेजिंग पैलेट है all in one. So eye makeup मैं बहुत ज़्यादा सटल रखूँगी, पता नहीं मेरी आवाज़ को क्या हो गया था। मैं यहाँ पर ब्राउन शेड ले रही हूँ और अपना उसको just normally as a transition colour apply करूँगी। अगर आपको ज़्यादा makeup भी नहीं करना आता है eye makeup, तो आप सिर्फ इनमें इन्वेस्ट कर सकते हो। ये है स्विस ब्यूटी का लिक्विड ग्लिटर आई शेडो। इसमें कुछ नहीं करना होता है, जस्ट आपको जो ट्रांजिशन शेड है उसके बाद और अपनी आईज़ पर डायरेक्टली इसको अप्लाई कर देना है। मैंने बहुत लाइट अप्लाई किया है, बिल्कुल ना के बराबर, क्योंकि मैं बहुत सटल आई लुक रखना चाहती हूँ। एंड लोअर लैश लाइन पे आप कोई भी ब्राउन काजल या फिर जैसा भी आपका आउटफिट है उस तरीके का काजल यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पर स्विस ब्यूटी का ब्राउन काजल यूज़ कर रही हूँ, बहुत लाइट। नाउ लिपस्टिक के लिए मैं यूज़ करूँगी यहाँ पर ये कफ्स एंड लैशेज़ की mini lipsticks. Now this is the final look. आप चाहो तो मैट लिप्स भी रख सकते हो, मैंने यहाँ पे ग्लॉसी लिप्स करे हैं और मैं थोड़ा सा क्लोजअप दिखाती हूँ आपको। नाउ मुझे कमेंट करके बताओ कि आप लोगों को ये लुक कैसा लगा है। सारी प्रोडक्ट की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी and I am in love with this look.